यहां पर दुश्तों आप देख सकते हो कि add bank details पर मैं click किया, click करने के बाद यहां पर मुझे इहां पर ऐसे tick लगाना है दोनों में, tick लगा कर यहां पर नीचे के बूर आएंगे तो red एक set पर मुझे click करना है, इससे मैंने यहां पर click किया हमसे permission मांगा जाए, only this time पर हम click कर द पर मिल चुका है, जो कि यहां पर नीचे उपर को देखेंगे तो लिखा हुआ है, consideration where personal loan has been approved 16,780 रुपया, यहां पर देख सकते हो कि यहां पर 16,700 में से यहां पर देख सकते हो 15,04 रुपया GST और process fees charge कर जाता है, यहां पर आप देख सकते हो किडिस्वीटर जो हमारे bank account मे आएंगे वो 15,275 रुपया आएंगे, animal interest की बात की जाए तो यहां पर आप देख सकते हो 36% का है, काफी जादा है, ठीक है, नीचे के और आते हैं तो यहां पर देख सकते हो कि मुझे total requirement कितना करना है, तो मुझे total requirement जो करना है 17,535 रुपया, मन्थली MI की बात की जाए तो यहां पर 8,777 रुपया, यहां पर आप टेन उभर के बात की जाए, यानि कि कितने महिने के लोन मिल रहा है, तो हमें लोन महिने के लिए मिल रहा है, यानि कि 62 दिनों के लिए लोन मिल रहा है, जिसका MI मुझे 16 February 2024 से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, तो दोस्तों यहां पर पैसे को मुझे इटने की आइब कर सकते हैं, तो दुस्तों यहां इस फैसे को मुझे लोन पर करने की 1 पर करना की आइब कर अधार diesen कर से लोन रीक्वार्मेंट अगर एएप लोन मुझे 2 लेने के लिए लोन के बातर ब्रूट करने क Sounds पैसा मेरे बैंक की काउंट में तुरत 5-7 मिनिट में हमारे काउंट में आ जाएंगे लेकिन यह पैसा के मुझे रिक्वार्मेंट नहीं है तो दोस्ते छोटी से वीडियो में इतना ही और वीडियो को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक किजेगा और अपने फ्रेंट क जरू सेर किजेगा फिर मिलते कोई हम नेक्स्ट वीडियो में तुम तक लिए जाये हिंद बंदे मात्रम था इंक्यू फर वाचिंग वीडियो देंगल बन्हों धन्यवाद आप सभी लोगों का